नवस्कार दुस्तो स्वागत है आपका फार्मारोक्स के यूटूब एजिक इसने जनल में तो आज के उडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हैल प्रॉब्लेम और उसके सॉलूसन के बारे में बात करेंगे जैसे कि यहाँ पे हम यह फोटो में देख रहे हैं उस तरह से जो लेका जो अंदर का बाग होता है वहाँ पे इस तरह से यह जो बलगम है वह अंदर की और चिपक गया है और वहाँ पे फस्ट गया है तो यह जो बलगम है वह निकल नहीं रहा है और बार-बार जो आपको बलगम आता है और आपके सरीर में काफी ज्यादा जो बलगम बन र लगता है या पर जो हम वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से कि जिसको बहती या बरी हुई हम नाग कहते हैं फिर आपको गला जो है वो बार-बार साफ करना पड़ता है काफी बार आपको खासी आती है और उसके करन बोलने में दिक्कत आती है कुछ रुटेन काम कर रहे तो उसमें भी आपको मन नहीं लगता वो काम करने में फिर नाग वो बारी हुई हो जाती है गिलए खासी आती है कि जिसको हम वेट कॉफ कहते हैं और छाती में या फिर आपके फेख़णो में बलगम जमा हो गया है और आठ़वा सिम्टम हम देखे तो छाती में काफ अवह जम से हो सकते कि जिसको मेडिकल टम में वेट काफ कहते हैं तो उसके बारे में सीखते हैं आज के वडियो लेक्चर में और जानते ही कि बल्गम का हम इलाज कैसे कर सकते हैं तो यह जो अलग-अलग चाप्टर से उसकी हम आज के वडियो लेक्चर के अंदर स्टडी करने वाले हैं मिला कि जिसको हम गीली खासी कहती है कि यह जो कफिंग होता है उसके दौरान ख्लैम आता है और होता यह है कि नॉर्मल ही तो हम कई बार हम कफिंग करते हैं पर जब यह खासी लंबे समय तक चलती है तो उसको हम वेट कप के समस्या कह सकते हैं बलगम के समस्या जो है वो कह सकत है तो वो हमारे खाशी के दरू हमारे सारे corporations से बाहर निकल जाती है पर यह होता यह कि जब हमारे च्छाती के अंदर काफी ज़्यद्य कॉफ जमा हो जाता है बल्गम जमा हो जाता है तो आने ने बंदर करना है और उसकी जो सिम्टम से वो काफी ज़दा बत्तर हो जाते हैं मनलगे कि आपको किसी से बात करना है या फिर आप सोए हुए हो और सोकर रूट जाते हैं तो काफी आप uncomfortable फिल करते हैं या फिर किसी के साथ phone पर आप बात कर रहे हैं तो भी आप सही से बात नहीं कर पते बार-बार आपको जो वो खासी आती रहती है तो जो बल्गम है उसका हम इलाज कैसे कर सकते हैं किस तरह से हम ये problem को solve कर सकते तो वो जानते हैं तो symptoms वही रहेंगे कि जो हमने आगे discuss कि जैसे कि नाक जो हो आपके बायती हुई या फिर बरी हुई हो सकती है बार-बार आपको गला साप करना पड़ सकता है खासी में जो खुण आसकता है फिर गले में खारास जैसा फिल करता है कि जिसको हम soarness कहते हैं throat के अंदर पिर कई बार क्या होता है कि जो गला है वो बैठ जता है आवाज बैठ जाई है जिसको हम कहते हैं फिर गला बैठ गया है, स्वर बैठ गया है, जिसको होर्सनेस भी कहा ज़ता है, medical derms के अंदर, फिर कई बार ये condition और ज़धा खराब हो जाती है, तो breathing करना में difficulty होती है, गर-गरा हाट और सांस की तकलिफ रहती है, मलब कि जो छाती में हम देखें, कि मानलों कि आप स्टेथो होती है तो, तो यहाँ पर वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहूँगा, कि जो हमारी new book है, decision treatment, उसको आप जरूर से order कर सकते हैं, ये book को order करने के लिए, आप दिये गए number पर आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, तो जैसे आज हम यहाँ पर बलगम के बारे में सीख रहे हैं, ऐ ये book के अंदर दिया गया है, वो भी colorful diagrams के साथ, और सभी विमारी की हम detail study करते हैं, जैसे हम वीडियो में भी पूरा detail में सीखते हैं, ऐसे ही ये book के अंदर भी आप detail में सीख पाओगे, तो ये book को order करने के लिए जो बाजू में जो number दिया है, वो number पर आप हमें WhatsApp कर सकते हैं तब topic पे वापस आते हैं, तो reason समझते हम, जो बल्गम का जो problem है, तो ये कई बार viral infection के करण भी होता है, कि कोई virus के करण आपको infection हुआ है, तो उसमें भी आपके छाती के अंदर बल्गम बन सकती है, फिर viral infection में भी ये problem जो हो सकता है, बेक्टरलेन इंफेक्शन में भी ये problem हो सकता है, फिर जो सामाने सर्दी जो काम का जो problem होता है, उसमें भी ये एक symptom बन जाता है बल्गम, फिर जो gastroesophacial reflux disease कहते हैं, ZERD, तो वो patient को भी कई बार बल्गम का सामना करना पड़ता है, फिर जो अस्तमा के patient है, उनको भी बल्गम हो सकता है, अस्तमा है, या फिर COPD क जो patient होते है, chronic obstructive pulmonary disease, तो उनको भी ये problem हो सकता है, कि जिसको specially lungs related भीमारिया कहते है, pneumonia में भी एक symptom बनता है, बल्गम, फिर जो bronchitis होता है, bronchitis में भी बल्गम produce हो सकती है, और फेपड़ो में कोई injury होई है, abscess हुए है, lungs damage हुए है, तो भी बल्गम जो वहाँ पे जमा हो सकत होता है, फिर किसी को smoking की habit है, तो उनको भी ये problem का सामना करना पड़ता है, फिर allergic reaction होई है, आपको किसी भी तरह की allergy होई है, तो भी बल्गम का problem हो सकता है, फिर जब वातारण में बदलाव होता है, यानि कि atmosphere में कोई change होता है, जैसे कि सर्दी में से गर्मी आती है, गर्वे सिजन हाती है, तो जैसे ही weather change होता है, तो भी कुछ लोगों को सरीर में उनके बल्गम होने लगता है, फिर ठंड के सिजन में भी कुछ लोगों को ज़्यादा बल्गम बनती है, या फिर जो बारिस का मौसम है, वहाँ पे भी ये problem हो सकती है, COPD में ये एक symptom बनता है, तो पास्ट में उनको कौन सी बीमारी होई थी, कौन सी दववाई या यूस की है, या फिर वो कौन से माहौल में रहे रहे है, तो वो सब अच्छे से पेशन काउंसलिंग के दौरान पता चलता है, मैंने कि पेशन के साथ बाच्चित करना जरूरी है, फिर फिजिकल एग्जाम है, कौन से सिम्टम से पेशन के, फिर एक यहाँ पे एक टेस्ट है, ब्रॉंकोस्कोपी भी किया जाता है, कि अगर बहुत सारे तरीके यूस कर लिए, फिर भी पता ने चल रहा कि बलगम क्यू बन रहा है, तो जिससे एंडोस्कोपी होती है, कौन से एरिया में ये प्रॉपसी भी यहाँ पे की जा सकती है, और चेस्ट एक से रहे से भी पता चल सकता है, कि बलगम कितनी मातरा में बना है, और कहाँ पे सबसे ज़्यादा ये बलगम जमा हुआ है, फिर एको काडियोगाम भी किया जाता है पेशन का, कि जिससे भी रीजन पता चलता है, फि फिर से मैं आपको रिमाइंडर देना चाहूंगा कि जिसे हम यहाँ पे अभी बलगम को डिटेल में सीख रहे हैं, ऐसे ही बहुत सारी विमारियों के बारे में सीखना है, तो आप यह जो हमारी बुक है, उसको जरूर से ओडर कर सकते हैं, बुक को पर्चेस करने के लिए आ यानि कि जो काफ करने वाली दवाईया, मुकोलाइटिक्स यानि कि बलगम को पतला करके सरीर में से बाहर निकालेगी, एक्सपेक्टोरन, ब्रॉंकोडाइलेटर्स, मनलब कि ऐसी दवाईया कि जो आपकी ब्रॉंकियल ट्यूप जो नेरो हो जाती है, सिकूट जाती है, उस अधिय पला का कॉफ सिल करके, जो नेच्रल और सीराप आता है, वो प्रिस्क्रेप किया सकते, जिसका डोज रेता है, 5 ml जितना दिन में 2 या 3 बार, कॉफ सिल वेट का सीरं भी आता है, 100 ml के अंदर ये भी प्रिस्क्रेप की जा सकती है, अगर उस्से भी ठीक की नएर, तो वो भी काफी अच्छा प्रॉडक्ट है यहां पर बल्गम को निकालने के लिए फिर हिमालिया का वसा का सिरफ आता है कि जिसके अंदर वसा का रहता है कि जिसका डोज रहता है पांच एमेल दिन में दो या तीन बार फिर यहां पर देखो तो चरक की एक काफी अच्छी कोफ़ल करके तो चरक फार्मा का जो कोफ़ल काप सिरफ है वो भी आप यूज कर सकते हैं फिर जो डैरी फाइलिन के जो टाबलेट होती है वो दिन में एक ही बार ली जाती विकोज यह आप देख रहे कि प्रोलॉंग रिलिस के टाबलेट है ओडी लिखा है वहाँ आप है म फिर ले सकता है पेसंट के अगर इसको बलगम है तो एक या दो लोजेंजेस दिन में दू या थीन बार आप खास सकते जिसके अंदर जो दवाई रहती है हो रहती है खासकर एंब्रोक्सॉल हाइड्रोग्लोराइड दस वाउप्शन हम देखे तो मॉन्टे केल सी मॉन्टे अगर आपको नीगल नहीं जाना है आपको एक ग्लास पानी लेना है या फिर ग्लास में पहले यह टाबलेट डालो और उसमें पानी डालो रच्चे से उसको मिक्स करो कि जैसे यह जो टाबलेट है वो पानी के अंदर गुल जाएगी और वो पानी आपको पीना है तो अगर आपके मेरा ये वाड़ाई वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं और ये जो सरकल है वहाँ पे क्लिक करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जो भी वैलियोबल सजेशन से वह मुझे आप कॉमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं और बेस्ट